Welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. आज हम करेंगे class 12th की HISTORY का चैप्टर नंबर 6 भक्ति सूफी परंपरा। ये इसका पार्ट नंबर 2 है। हम MCQs कर रहे थे। तो जैसे कि हम करते हैं, MCQs करने से पहले हम notes देखते हैं और उससे रिलेटेड MCQs करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे अधिक पूजनीय दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन की है, जिन्हें गरीब नवाज कहा जाता है। तो याद रखना है, सबसे अधिक पूजनीय जो दरगाह है वह किसकी है? वह है ख्वाजा मोइनुद्दीन की, और जिसे क्या कहा जाता है? जिसे गरीब नवाज भी कहा जाता है। आगे देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक पहला सुल्तान था जो इस दरगाह पर आया था, किंतु शेख के मज़ार पर सबसे पहली इमारत मालवा के सुल्तान गयासुद्दीन खलजी ने 15वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बनवाई। ये यहाँ पर थोड़ा सा ब्लर है, पर आप थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए। जो मोहम्मद बिन तुगलक है, आपको देखना है मोहम्मद बिन तुगलक। जो मोहम्मद बिन तुगलक है वह क्या था? पहला ऐसा सुल्तान था जिसने ख्वाजा मोइनुद्दीन की जो दरगाह है वह उस पर आया था। शेख की मज़ार पर सबसे पहली इमारत किसने बनवाई थी? तो वह बनवाई थी सुल्तान गयासुद्दीन खलजी ने। कब बनवाई थी? 15वीं शताब्दी में बनवाई थी। तो आपको ये बात याद रखनी है। यहाँ पर तीन बातें याद रखनी है। एक, मोहम्मद बिन तुगलक जो था वह सबसे पहले दरगाह पर आया था। दूसरा, जो गयासुद्दीन खलजी है उसने क्या करवाया था? ख्वाजा मोइनुद्दीन की दरगाह पर इमारत बनवाई थी। और कब बनवाई थी? 15वीं शताब्दी में बनवाई थी। अकबर भी शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर 14 बार आया था। तो आपको याद रखना है, जो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती है उसी का नाम क्या था? उसी का नाम था ख्वाजा मोइनुद्दीन। तो जो अकबर है वह उनकी दरगाह पर 14 बार आया था। कभी वह किसी अवसर पर जाता था, कभी वह किसी तीज त्योहार पर जाता था, या फिर कभी वह पुत्र होने की खुशी में जाता था। तो ऐसे कभी कई बार तो ऐसा होता था, साल में कई बार वह दरगाह पर जाता था। तो यह सिलसिला 14 बार तक रहा। नाच और संगीत भी जियारत का हिस्सा थे, खास तौर से कव्वाल। तो आपको याद रखना है, जो जियारत है यानी कि जो जियारत की जाती थी उसमें नाच संगीत क्या था, उसका एक हिस्सा था, और साथ साथ जो कव्वाल है वो भी उसका एक हिस्सा था। उसके बिना जियारत पूर्ण नहीं होती थी। आगे देखिए, बाबा फरीद द्वारा रचित काव्य गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है। तो जो बाबा फरीद हैं उनके द्वारा जो काव्य की रचना की गई है वह किसमें शामिल है? वह गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल है। तो यह बात ध्यान रखने वाली है। अगर आपको जो notes दिए जा रहे हैं आप इसको अच्छे से कवर कर लेंगे आप MCQs करने में, और इसके साथ साथ आप प्रैक्टिस करेंगे MCQs की, तभी आपसे जो MCQs हैं वो अच्छे से हो पाएंगे।
आगे देखिए पद्मावत, जो पद्मावत है उसके रचयिता कौन है? उसके रचयिता है मलिक मोहम्मद जायसी। तो आपको याद रखना है। शेख निजामुद्दीन के अनुयायी उन्हें सुल्तान उल मशेख कहकर संबोधित करते थे। तो जो शेख निजामुद्दीन औलिया हैं उनके जो अनुयायी थे या फिर उनके समर्थन वाले थे या शिष्य कहा जा सकता है, वो उन्हें क्या कहते थे? वो उन्हें किस नाम से पुकारते थे? वो उन्हें पुकारते थे सुल्तान उल मशेख। तो आपको ये नाम याद रखना है। कबीर की बानी आपको पता होगा, अगर आपने कभी भी कबीर की जीवनी पढ़ी है, जीवन परिचय पढ़ा है, तो आपको पता होगा जो कबीर की रचनाएं हैं जिसे हम कबीर की वाणी कहा कहते हैं, वो तीन परिपाटियों में संकलित है। यानी कि तीन जो परिपाटियां बांट दी गई हैं उनमें उन्हें इकट्ठा किया गया है। तीन भाग, तीन भाग बना दिए हैं, तीनों भागों में जो कबीर की वाणी है वो इकट्ठी की गई है, संकलित की गई है। पहली है कबीर बीजक, पहली है कबीर बीजक, दूसरी है कबीर ग्रंथावली और तीसरी है ग्रंथ साहिब, जिसमें बाबा फरीद की जो रचना है, काव्य है, वो भी संकलित है। तो आपको याद रखना है। तो कबीर बीजक, तो कबीर बीजक में क्या है? वाराणसी तथा उत्तर प्रदेश के अन्य स्थानों पर संरक्षित। जो कबीर बीजक है वह वो कहाँ पर संरक्षित की गई है? वाराणसी और उत्तर प्रदेश के स्थानों पर। अब कबीर ग्रंथ, अब कबीर ग्रंथावली की बात की जाए, ये जो क्वेश्चन है इस प्रकार से पूछा जा सकता है, वाराणसी तथा उत्तर प्रदेश के स्थलों पर कौन सी कबीर की परिपाटी संरक्षित है? तो आप बताएंगे कबीर बीजक। तो क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा कर आए, बस आपको क्या है यहाँ पर समझना है और फिर उसे लर्न करना है। समझ कर याद करेंगे तो कभी भी नहीं भूलेंगे। अब देखिए कबीर ग्रंथावली, इसका संबंध राजस्थान के दादू पंथियों से है। तो आपको याद रखना है जो कबीर ग्रंथावली है उसका संबंध किससे है? राजस्थान के जो दादू हैं, दादू पंथी, उनसे इसका संबंध है। अब देखिए ग्रंथ साहिब, जो ग्रंथ साहिब है उसमें कबीर की और जितने भी बाकी बची हुई जितनी भी रचनाएं वो सारी की सारी ग्रंथ साहिब में संकलित कर दी गई हैं। अब देखिए कबीर को भक्ति मार्ग दिखाने वाले गुरु का नाम अगर पूछा जाता है, कबीर जो हैं यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा आएगी। जो कबीर है उनको भक्ति मार्ग दिखाने के वाले जो उनके गुरु हैं वो है रामानंद। तो आपको याद रखना है। देखिए पहला जो सिख गुरु है वो कौन था? वो था गुरु नानक जी। अब देखिए जो पांचवें गुरु अर्जुन देव ने बाबा गुरु नानक तथा उनके चार उत्तराधिकारियों बाबा फरीद, रविदास और कबीर की वाणी आदि ग्रंथ साहिब में संकलित जो पांचवें गुरु हैं, जो पांचवें सिख गुरु हैं अर्जन देव, अर्जुन नहीं है अर्जन है, जो अर्जन देव हैं उन्होंने क्या किया, जो ग्रंथ साहिब है उसमें उसमें चार, उसमें एक तो गुरु नानक के जो भी रचनाएं हैं, इसके साथ साथ जो चार उनके उत्तराधिकारी, पहला गुरु नानक हो गया, दूसरा बाबा फरीद, तीसरा रविदास और चौथा कबीर की वाणी। इन चारों की जो रचनाएं हैं वो किसमें संकलित की है? ग्रंथ साहिब में संकलित की हैं, इकट्ठी की हैं ग्रंथ साहिब में। और इनको किस नाम से पुकारा जाता है? गुरबानी, गुरबानी कहा जाता है। तो आपको याद रखना है जो ग्रंथ साहिब है जिसमें गुरु नानक की, फरीद, बाबा फरीद की, रविदास की और कबीर की वाणी, ये इनकी रचनाएं संकलित है उसको। अब देखिए दसवें गुरु गोविंद सिंह, पांचवें कौन थे? अर्जुन सिंह, अर्जन सिंह। दसवें जो गुरु गोविंद सिंह हैं उन्होंने नवी गुरु तेग बहादुर की रचनाओं को भी शामिल किया। जो दसवें गुरु थे सिख गुरु, उनका नाम है गोविंद सिंह। तो आपको याद रखना है इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अपने से पहले वाले यानी कि जो नवे गुरु हैं जिनका नाम है तेग बहादुर, उनकी रचनाओं को भी गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित कर दिया। तो अभी तक हमने देखा चार जो रचनाएं थी, चार जो थे उनकी रचनाएं शामिल थी। अब इन्होंने क्या किया, अपने से पहले वाले जो तेग बहादुर हैं उनकी जो रचनाएं हैं वो भी ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित कर दी। अब आगे देखिए गुरु गोविंद सिंह यानी कि जो दसवें गुरु हैं सिख के, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा ग्रंथ जिसका नाम है पवित्रों की सेना, जिसे पवित्रों की सेना इसका अर्थ निकलता है, तो खालसा ग्रंथ की नींव डाली और उनके पांच प्रतीकों का वर्णन किया। तो सब आपको याद रखना है जो गुरु गोविंद सिंह है उन्होंने क्या किया था, खालसा ग्रंथ की नींव डाली थी, उसकी शुरुआत की थी और उसमें जो पांच प्रतीक हैं वो डाले थे। कौन से पांच प्रतीक हैं? बिना कटे बिना कटे केश, कृपाण, कच, कंघा और लोहे का कड़ा। तो आपको पांच जो इसके प्रतीक है वो भी याद रखने हैं। अब आगे देखिए जो मीराबाई है, आपको पता होगा जो मीराबाई है वो भी भक्ति परंपरा के अंतर्गत ही आती है। मीराबाई कृष्ण की भक्त थी। तो जो मीराबाई है उनके जो गुरु हैं वो कौन थे? वो रैदास थे। तो आपको याद रखना है पहले सिख गुरु, पहला सिख गुरु जैसे कि मैंने आपको बताया था गुरु नानक देव थे। तो आपको याद रखना है गुरु नानक देव क्या है, पहले सिख गुरु थे। अब चलिए इसके अकॉर्डिंग हम MCQs देखते हैं। अब देखिए मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को विजय किया। तो मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को कब विजय किया ये पूछ रखा है। तो देखिए जो मोहम्मद बिन कासिम है उन्होंने सिंध को 1711 ईस्वी में विजय किया। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो आपका सही है, तो आप याद कर लीजिए। अगला देखिए इस्लामी यानी कि मुसलमान शासकों के अधीन संरक्षित श्रेणी को निम्न में से कौन सा कर चुकाना पड़ता था? इसका मतलब है इनडायरेक्टली पूछ रखा है कि जो गैर मुसलमान जो जनता थी या प्रजा थी उसे उसे अपने शासक को कौन सा कर देना पड़ता था? जैसे कि हमें पता है, जैसे कि हमें पता है जो हमने अभी इससे पहले जो चैप्टर किया था वो कौन सा किया था, नाइन चैप्टर किया था, जिसमें हमने देखा था कि अकबर ने तीर्थ यात्रा कर और जजिया कर समाप्त किया था। और जो जजिया कर है वो गैर मुसलमानों पर लगाया गया कर था। तो जो जजिया कर है वही इसका सही आंसर होगा कि जो जजिया कर है, जो गैर मुसलमान प्रजा थी वो अपने शासक को देती थी कि वह उनका संरक्षण करे। तो जजिया कर ये इसका सही आंसर है, सी वाला। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर, आगे देखिए, सूफी सिलसिले की कड़ी में निम्न शामिल नहीं था। पहला उलेमा, दूसरा पीर अथवा शेख, तीसरा मुरीद और चौथा है पैगंबर मोहम्मद। बारहवीं जो शताब्दी थी कि उसके आसपास इस्लामी दुनिया में सूफी सिलसिले का गठन होने लगा था। अब ये सूफी सिलसिला होता क्या है, हम क्वेश्चन करने से पहले ये देखेंगे। तो सिलसिले का शाब्दिक अर्थ होता है जंजीर। इसका मतलब है जैसे जंजीर में हर एक कड़ी बंधी हुई होती है, इसी तरीके से सूफी सिलसिले में हर एक कड़ी बंधी हुई थी, जो शेख और मुरीद के बीच एक निरंतर रिश्ते की घोतक है। जो शेख होते थे और जो मुरीद होते थे उनके बीच में एक कड़ी का काम करती थी, एक रिश्ते का काम करती थी, जिसकी पहली अटूट कड़ी पैगंबर मोहम्मद से जुड़ी। तो इसका मतलब इसकी शुरुआत किससे हुई, पैगंबर मोहम्मद से हुई थी। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें हमारे क्वेश्चन पूछ रखा था, उसे हम देखेंगे। इससे पहले एक और पॉइंट देख लेते हैं कि कहाँ खान खा का संबंध सूफीवाद से है। तो आपको याद रखना जो खान खा है उसका संबंध सूफीवाद से है। तो देखिए सूफी सिलसिले की कड़ी में निम्न शामिल नहीं था। तो कौन शामिल नहीं था, जैसे कि अभी अभी हमने देखा है जो उलेमा है वह शामिल नहीं था। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो, क्योंकि मुरीद भी शामिल थे, शेख भी शामिल थे, पीर भी शामिल थे और पैगंबर मोहम्मद से तो शुरुआत हुई थी। तो उलेमा क्या है वो शामिल नहीं थे। अगला क्वेश्चन देखिए, खान खा का संबंध निम्न से है। तो खान खा का संबंध किससे है, अभी अभी हमने देखा था सूफीवाद से। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। अगला क्वेश्चन, सबसे पूजनीय दरगाह किस सूफी संत की है? तो सबसे पूजनीय दरगाह किसकी थी, हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में जब हमने वीडियो की शुरुआत की थी तो हमने पढ़ा था, या फिर इसके और में पूछ रखा है तो वो देखते हैं। निम्न सूफी संत को गरीब नवाज कहा जाता है। तो किसे कहा जाता है? पहला है option Sheikh Nizamuddin Auliya, B Sheikh Nasiruddin, C Sheikh Fariduddin Ganj ए शकर और डी ख्वाजा मोइनुद्दीन। तो जो ख्वाजा मोइनुद्दीन है उन्हें कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। अगला क्वेश्चन, शेख मोइनुद्दीन की दरगाह पर आने वाला पहला सुल्तान था। तो जो शेख मोइनुद्दीन है उनकी दरगाह पर कौन सबसे पहले आया था? वो आए थे मोहम्मद बिन तुगलक। जो मोहम्मद बिन तुगलक है वो सबसे पहले शेख मोइनुद्दीन यानी ख्वाजा जो शेख मोइद्दीन है उसे ख्वाजा मोइद्दीन भी कहा जाता है। तो उनकी दरगाह पर आए थे मोहम्मद बिन तुगलक। तो ऑप्शन नंबर जो ये सी है वो इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, ख्वाजा मोइद्दीन यानी कि शेख मोइद्दीन, ख्वाजा मोइद्दीन चिश्ती की दरगाह पर सबसे पहली इमारत किसने बनवाई? तो सबसे पहली इमारत किसने बनवाई थी? पहला गियासुद्दीन खलजी। जी हाँ, जो गियासुद्दीन खलजी है उन्होंने क्या करवाया था? सबसे पहली जो इमारत है वो बनवाई थी उनकी चिश्ती पर। तो ए सही है इसका। अगला क्वेश्चन, चिश्ती उप चिश्ती उपासना का अंग था, तो क्या था? पहला नाच, दूसरा संगीत और तीसरा कवाली, या फिर उपरोक्त सभी। तो जैसा कि हमने नोट्स में पढ़ा था कि जो चिश्ती की उपासना में ये तीनों चीजें क्या थी, उनके एक अंग के तौर पर थी। नाच और संगीत भी जरूरी था और कवाली उससे भी ज़्यादा जरूरी थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। अगला, पद्मावत का लेखक था, तो पद्मावत का लेखक कौन था? ए देखी बाबा फरीद, बी रतन सेन, सी मलिक मोहम्मद जैसी और डी है अमीर खुसरो। तो पद्मावत के जो लेखक थे वो थे मलिक मोहम्मद जैसी। अगला क्वेश्चन, सम्राट अकबर की राजधानी कौन सी थी? तो जो सम्राट अकबर है उनकी राजधानी कौन थी? पहला लाहौर, दूसरा मुल्तान, तीसरा दिल्ली और चौथा है फतेहपुर सिकरी। तो जो अकबर हैं उनकी राजधानी फतेहपुर सिकरी थी। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित की वाणी या फिर कहा जाए काव्य रचना श्री गुरु ग्रंथ साहिब या फिर आदि आदि ग्रंथ साहिब में शामिल है। तो किसकी वाणी संकलित की गई थी गुरु ग्रंथ साहिब में? पहला बाबा फरीद, हाँ बाबा फरीद की की गई थी। दूसरा संत कबीर, संत कबीर की भी की गई थी। तीसरा संत रैदास, संत कबीर की जो अतिरिक्त जितने भी उनकी रचनाएं थी वो आखिरी जो उनका आखिरी परिपाटी है वो थी श्री गुरु ग्रंथ साहिब में। अब संत रैदास, रैदास की भी की गई थी, इसलिए इसका उपरोक्त सभी सही होगा। अगला क्वेश्चन, मीराबाई के गुरु थे, तो मीराबाई के गुरु कौन थे? पहला संत कबीर नहीं, दूसरा संत रैदास, हाँ जो संत रैदास है वही उनके गुरु थे। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ साहिब का संकलन किया, तो आदि ग्रंथ साहिब या फिर कहा जाए गुरु ग्रंथ साहिब, दोनों बातें एक ही हैं, तो उसका संकलन किसने किया था? पहला श्री गुरु तेग बहादुर जी, दूसरा श्री गुरु अर्जन देव जी, तीसरा श्री गुरु नानक देव जी और चौथा श्री गोविंद श्री गुरु गोविंद सिंह जी। तो जो अर्जन देव हैं, जो पांचवें गुरु कहलाते हैं, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने ही जो गुरु ग्रंथ साहिब है उसका संकलन किया था और उसमें गुरु नानक गुरु नानक देव की, बाबा फरीद की, कबीर की और रैदास की, इन सब की जो रचनाएं वो संकलित की थी और बाद में श्री गुरु तेग बहादुर की भी हो गई थी इसमें संकलित। तो ये इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला, पहले सिख गुरु थे, तो पहला सिख गुरु कौन था? मैंने आपको जैसे बताया था गुरु नानक देव जी पहले सिख गुरु थी, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। अगला देखिए, खालसा पंथ की नींव डाली, तो जो खालसा पंथ है उसकी नींव किसने डाली थी? पहला पांचवें गुरु अर्जन देव जी, दूसरा बंदा बहादुर जी, तीसरा श्री गुरु गोविंद सिंह जी और चौथा है नौवें गुरु तेग बहादुर जी। जी नहीं, जो दसवें गुरु थे उन्होंने ही क्या किया था, खालसा पंथ की नींव डाली थी जिसमें पांच प्रतीक थे। तो ऑप्शन नंबर जो सी है श्री गुरु गोविंद सिंह जी, यही इसका सही होगा क्योंकि यही क्या थे, दसवें गुरु थे। इसी के साथ हमारे चैप्टर यहाँ पर इसके MCQs खत्म होते हैं। अगर इसी तरीके की और वीडियोस चाहिए आपको तो प्लीज़ आप लाइक करिए वीडियो को, तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए और वीडियो कैसी लगी ये भी आपको बताना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसी लगी। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। Thank you.